हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों आज है 9 दिसंबर और आज के वीडियो में हम 9 दिसंबर से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे। और इस वीडियो की अगर आपको PDF डाउनलोड करनी है तो इसकी PDF आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है, तो वहाँ से आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिए और फिर सारी PDF जो है वो फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का सेशन शुरू करने से पहले हम कल के क्वेश्चंस का रिवीजन करेंगे। कल का पहला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार ने मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना के अंतर्गत छात्रों के लिए प्रत्येक जिले में लाइब्रेरी सुविधा प्रदान करने की घोषणा की है, यानी कि किस परीक्षा के लिए? तो इस चीज़ को याद रखेंगे आप। ऑप्शन नंबर यहाँ पे ये करेक्ट हो जाएगा, जेई और नीट की परीक्षा के लिए हर जिले में लाइब्रेरी जो है वो खोली जाएगी। अगला है, उत्तर प्रदेश सरकार ने उत्तर प्रदेश को स्टार्टअप हब बनाने के लिए किस आईआईटी का चुनाव किया है? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी करेक्ट होगा, आईआईटी कानपुर का। दोस्तों उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की जनवरी से लेकर के अगस्त 2022 तक की, यानी कि लास्ट एट मंथ की अगर आपको PDF ebook डाउनलोड करनी है तो इसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहां से आप इसकी PDF ebook डाउनलोड कर सकते हैं। और इसके आगे की अगर आपको सितंबर मंथ की, अक्टूबर मंथ की या नवंबर मंथ की PDF ebook डाउनलोड करनी है तो उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और अगर इसे डाउनलोड करने में कोई प्रॉब्लम होती है तो साइट पर आपको व्हाट्सएप नंबर और ईमेल मिल जाएगा जिस पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस शहर में हाईटेक कन्वेंशन सेंटर बनाया जाएगा? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए करेक्ट होगा, लखनऊ में। अगला है, फरवरी 2023 में भारत किस देश में बारहवें हिंदी विश्व, विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन करेगा? तो 2023 में जो है फिजी में, ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए करेक्ट होगा, फिजी में भारत जो है बारहवें विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन करेगा। अगला है, भारत की कौन सी एजेंसी प्रतिबंधित पदार्थों के साथ दवाओं को सत्यापित करने के लिए एथलीटों की सहायता हेतु एक ऐप विकसित कर रही है? ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी करेक्ट होगा, राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एजेंसी। अगला है, हाल ही में आरबीआई ने जमा के आकार के आधार पर शहरी सहकारी बैंकों के कितने स्तरों के नियामक ढांचे को अपनाने की घोषणा की है? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी करेक्ट होगा, चार स्तरीय। अगला है, भारतीय सशस्त्र सेना झंडा दिवस कब मनाया जाता है? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी करेक्ट होगा, सात दिसंबर को मनाया जाता है भारतीय सशस्त्र सेना झंडा दिवस। अगला है, हाल ही में डॉक्टर बी आर अंबेडकर की पुण्यतिथि कब मनाई गई? तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर की जो पुण्यतिथि है वो छह दिसंबर को मनाई जाती है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट होगा। अगला है, केनरा बैंक ने ग्लोबल बैंकिंग समिट में इंडिया सेगमेंट के लिए bankers bank of the year award 2022 जीता। केनरा बैंक के सीईओ और एमडी कौन है? तो वर्तमान में केनरा बैंक के जो सीईओ हैं और एमडी हैं वो है L V Prabhakar. Option number B यहाँ पे करेक्ट होगा। तो दोस्तों ये कल के क्वेश्चंस थे जिसका हमने रिवीजन किया।
अब हम शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का पहला क्वेश्चन है, गुजरात के बड़ौदा में बने एकीकृत न्यायालय परिसर की तर्ज पर अब उत्तर प्रदेश में भी इस तरह का न्यायालय बनाया जाएगा। तो क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश राज्य के कितने जिलों में, कितने जिलों में जो है पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर ये जो एकीकृत न्यायालय परिसर है इसका निर्माण किया जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी करेक्ट होगा, दस जिलों में। दोस्तों गुजरात के बड़ौदा में बने एकीकृत न्यायालय परिसर की तर्ज पर अब राज्य के दस जिलों में, ठीक है, याद रखेंगे दस जिलों में पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर एकीकृत न्यायालय परिसर का निर्माण किया जाएगा। विधानसभा से पास अनुपूरक बजट के माध्यम से इस विशेष परियोजना के लिए चार सौ करोड़ रुपए दिए गए हैं। एकीकृत न्यायालय परिसर के लिए पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर राज्य के कौन कौन से जिले हैं तो उनका नाम याद रखेंगे आप। महोबा हो गया, हाथरस हो गया, चंदौली, शामली, अमेठी, हापुड़, औरैया, सोनभद्र, संभल और चित्रकूट। ठीक, तो ये दस जिले हैं जहां पर क्या बनाया जाएगा, यहां पर बनाया जाएगा एकीकृत न्यायालय परिसर। जैसा कि गुजरात के बड़ौदा में बना है उसी की तर्ज पर अब उत्तर प्रदेश के दस जिलों में न्यायालय बनाए जाएंगे। अगला है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा कृषि क्षेत्र में निवेश का लक्ष्य कितना निर्धारित किया गया है? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा, सौ करोड़ रुपए। दोस्तों उत्तर प्रदेश के किसानों की आय और कृषि क्षेत्र में रोजगार बढ़ाने के लिए राज्य सरकार ने अवस्थापना सुविधाएं बढ़ाने का फैसला किया है। इसके लिए आत्मनिर्भर कृषक समन्वित योजना जो है वो शुरू की गई है। ये वेरी इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। आत्मनिर्भर कृषक समन्वित विकास योजना जो है इसीलिए शुरू की गई है ताकि जो किसान हैं उनकी आय को बढ़ाया जा सके, इसके अलावा कृषि के क्षेत्र में नए रोजगार भी सृजित किए जा सकें, ठीक है ना। तो इस चीज़ को याद रखेंगे, आत्मनिर्भर कृषक समन्वित विकास योजना किस राज्य से संबंधित है, तो भी आंसर होगा उत्तर प्रदेश से संबंधित है। इस योजना में राज्य सरकार इस साल राज्य से सौ करोड़ रुपए खर्च करेगी। पूरे प्रदेश को कृषि उत्पादन की दृष्टि से नौ एग्रो क्लाइमेटिक जोन में बांटा गया है। हर जोन से हर जोन अधिक उत्पादकता वाली फसलों को चिन्हित किया जाएगा। तो यहाँ से आपको याद रखना है कि जो आत्मनिर्भर कृषक समन्वित विकास योजना है ये उत्तर प्रदेश सरकार ने शुरू की है और उद्देश्य क्या है, तो कृषक समन्वित विकास योजना, तो यहाँ से आप समझ सकते हैं कि किसानों के लिए ये शुरू की गई है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे इस साल सौ करोड़ रुपए जो है खर्च किए जाएंगे इसी योजना पर। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका ए करेक्ट हो जाएगा, सौ करोड़ रुपए। अगला है, उत्तर प्रदेश के किस जिले की सगुन अग्रवाल ने सगुन अग्रवाल ने मिसेज वॉशिंगटन 2022 का खिताब अपने नाम किया? तो ये जो सगुन अग्रवाल है ये किस जिले की रहने वाली हैं? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका सी करेक्ट हो जाएगा, मेरठ की ये रहने वाली है सगुन अग्रवाल। दोस्तों मेरठ की जो बेटी है सगुन अग्रवाल, नाम याद रखेंगे सगुन अग्रवाल, इन्होंने मिसेज वॉशिंगटन 2022 का खिताब जो है वो जीता है। सगुन ने विदेशी महिलाओं को पछाड़ते हुए भारत को जीत दिलाई और ये देश के लिए जो है गौरव की बात है। ब्यूटी एंड माइंड के इस कॉन्टेस्ट में सगुन ने सोशल मीडिया की मेरिट और डिमेरिट्स बताकर के जीत हासिल की है।
5 दिसंबर को वॉशिंगटन के सिएटल सिटी में मिसेज वॉशिंगटन कॉन्टेस्ट हुआ था। तो ये चीज़ याद रखेंगे कि जो मिसेज वॉशिंगटन 2022 का खिताब है वो किसने जीता है, तो उत्तर प्रदेश की मेरठ की रहने वाली हैं शगुन अग्रवाल, इन्होंने ये खिताब जीता है। और दोस्तों इन्होंने ये जो खिताब है वो कैसी प्रतियोगिता थी, तो ब्यूटी एंड माइंड के कॉन्टेक्स्ट में शगुन जो है इन्होंने सोशल मीडिया के मेरिट और डिमेरिट्स यानी कि गुण और दोष जो है ये बता करके इस प्रतियोगिता में जीत हासिल की है। ठीक, तो याद रखेंगे नाम शगुन अग्रवाल है कहाँ से, तो उत्तर प्रदेश के मेरठ की ये रहने वाली हैं। अगला है आर्टन कैपिटल द्वारा प्रकाशित 2022 में वर्ल्ड स्ट्रॉन्गेस्ट पासपोर्ट की सूची में भारत की रैंक क्या है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी करेक्ट होगा, 87 यानी कि सत्तासीवीं रैंक है भारत की। दोस्तों हाल ही में आर्टन कैपिटल द्वारा, देखिए यहाँ पर आपको याद रखना है ये जो रिपोर्ट है वो आर्टन कैपिटल के द्वारा प्रकाशित जो रिपोर्ट जारी की गई है उसके अनुसार है, यानी जो आर्टन कैपिटल है इसके द्वारा 2022 की अभी सूची जारी की गई है दुनिया के सबसे पावरफुल पासपोर्ट की। ठीक है, इसमें जो हमारा भारत है वो सतासीवें स्थान पर रहा, इसको याद रखेंगे। जबकि जो पहले स्थान पर है वो कौन सा देश है, यानी कौन से देश का पासपोर्ट जो है सबसे ज़्यादा शक्तिशाली रहा आर्टन कैपिटल के द्वारा, तो वो है यूएई। ठीक, यहाँ पे याद रखेंगे जो यूएई है इसका जो पासपोर्ट है वो सबसे ज़्यादा शक्तिशाली रहा है। देखिए बात यहाँ पर हो रही है आर्टन कैपिटल के द्वारा जो एक सूची जारी की गई है उसके अनुसार यह दुनिया के सबसे मजबूत और कमजोर पासपोर्ट की रैंकिंग है। किसी पासपोर्ट की रैंकिंग से ये पता चलता है कि कोई भी व्यक्ति जो है वो कितने देशों में बिना वीजा के प्रवेश कर सकता है। ठीक, अभी देखिए हम बात करें अगर हेनले पासपोर्ट इंडेक्स की, जो कि काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रहता है। दोस्तों जो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स है अभी जारी किया गया था और 2022 की सूची अगर उसकी देखी जाए तो जो भारत है वो सतासीवें स्थान पर रहा था, लेकिन जो टॉप पर है वो था उसके अनुसार जापान। इसको याद रखेंगे आप। जो है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स की अगर हम बात करें हेनले पासपोर्ट की, तो उसके अनुसार जो जापान है ये था फर्स्ट नंबर पे, यानी कि दुनिया का सबसे शक्तिशाली देश। ठीक, तो ये चीज़ यहाँ से याद रखेंगे। अगर आर्टन कैपिटल लिख के आता है कि इसके अनुसार, तो जो है यूएई पहले स्थान पर है। तो इस रिपोर्ट को याद रखेंगे, जो पासपोर्ट इंडेक्स जारी किया जाता है उसके अनुसार क्या पता चलता है, तो उससे ये पता चलता है कि अगर किसी भी देश का जो पासपोर्ट है वो कितना शक्तिशाली है। यानी अब अगर यहाँ पर हम बात करें कि जैसे जो आर्टन कैपिटल है इसके द्वारा यूएई जो है पहले स्थान पर रखा गया है कि दुनिया का सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट है। अब इससे क्या होगा कि बिना वीजा के जो यूएई के नागरिक हैं वो कितने देशों में प्रवेश कर सकते हैं। ठीक, तो इसकी अगर बात करें तो जो यूएई के नागरिक हैं वो 180 देशों की यात्रा कर सकते हैं बिना वीजा के।
क्योंकि जो यूएई है इसका पासपोर्ट जो है वो सबसे शक्तिशाली माना गया है। ठीक, तो इसको याद रखेंगे। अभी जैसे हेनले पासपोर्ट इंडेक्स के अनुसार भारत की जो रैंकिंग है वो 87 थी और उसमें ये बताया गया था कि जो भारत के नागरिक हैं वो 60 देशों में जो है बिना वीज़ा की यात्रा कर सकते हैं। तो इससे यही पता चलता है जिसकी रैंकिंग जितनी ज़्यादा अच्छी होगी वो उतने ही अधिक देशों में बिना वीज़ा के प्रवेश कर सकता है। ठीक, तो यहाँ से आपको याद रखना है दोनों ही। हेनले पासपोर्ट की अगर बात करें तो जापान फर्स्ट पर है और अगर हम इसकी बात करें आर्टन कैपिटल की तो इसके द्वारा जो यूएई है वो पहले स्थान पर है। अगला क्वेश्चन है, टाइम पत्रिका की पर्सन ऑफ द ईयर 2022 के रूप में किसे चुना गया? तो जैसा कि इमेज में देख रहे हैं आप, ये हैं वोलोडिमिर जेलेंस्की, ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा और ये इनकी इमेज है। दोस्तों टाइम मैगजीन ने यूक्रेन के जो राष्ट्रपति हैं वोलोडिमिर जेलेंस्की और स्पिरिट ऑफ यूक्रेन को अपना 2022 पर्सन ऑफ द ईयर नामित किया है। यह पुरस्कार उस घटना या व्यक्ति को जाता है जिसके पिछले, जिसका पिछले 12 महीनों में वैश्विक घटनाओं पर सबसे अधिक प्रभाव रहा। ठीक है, तो यहाँ से आपको याद रखना है टाइम मैगजीन के अनुसार, टाइम मैगजीन के अनुसार पर्सन ऑफ द ईयर 2022 जो है किसको नामित किया गया, तो यूक्रेन के जो राष्ट्रपति हैं वोलोडिमिर जेलेंस्की, नाम याद रखेंगे। और घटना स्पिरिट ऑफ द यूक्रेन ये जो है इसको पर्सन ऑफ द ईयर नामित किया गया है 2022 के लिए। तो यहाँ से आप इनका नाम याद रखेंगे। ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा और जो पासपोर्ट वाला था वो भी वेरी इंपॉर्टेंट है, तो दोनों यहाँ से याद रखेंगे। अगला है राज्यसभा के नए सभापति के रूप में किसे नियुक्त किया गया? ऑप्शन नंबर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा सी जगदीप धनखड़। जगदीप धनखड़ जो है ये राज्यसभा के नए सभापति के रूप में नियुक्त किए गए हैं। 7 दिसंबर 2022 को जो जगदीप धनखड़ हैं इनको जो है राज्यसभा के सभापति के रूप में नियुक्त किया गया। साथ ही संसद का शीतकालीन सत्र भी शुरू हो रहा है। पीएम नरेंद्र मोदी ने भरोसा जताया कि नए सभापति जगदीप धनखड़ के नेतृत्व में राज्यसभा नई ऊंचाई हासिल करेगी। तो ये चीज यहाँ से याद रखेंगे कि राज्यसभा के सभापति के रूप में जो है किसे नियुक्त किया गया, तो जगदीप धनखड़ को नियुक्त किया गया है। और यहाँ से ये भी याद रखेंगे कि जो जगदीप धनखड़ हैं ये भारत के उपराष्ट्रपति भी हैं। ठीक है, तो याद रखेंगे जो उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ हैं ये राज्यसभा के सभापति के रूप में नियुक्त किए गए हैं। अगला है नौवीं विश्व आयुर्वेद कांग्रेस और आरोग्य एक्सपो 2022 का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी करेक्ट हो जाएगा, गोवा में। दोस्तों नौवीं जो विश्व आयुर्वेद कांग्रेस और आरोग्य एक्सपो है 2022 का, इसका उद्घाटन 8 दिसंबर 2022 को पणजी में, यानी कि गोवा में जो पणजी पड़ता है तो यहाँ पे जो है इसका उद्घाटन किया गया है केंद्रीय पर्यटन और जहाजरानी राज्य मंत्री और अन्य मंत्रियों की उपस्थिति में। नौवीं डब्ल्यू ए सी का उद्देश्य वैश्विक स्तर पर चिकित्सा की आयुष प्रणाली की प्रभावकारिता और ताकत का प्रदर्शन करना है। तो यहाँ से याद रखेंगे नौवीं विश्व आयुर्वेद कांग्रेस और आरोग्य एक्सपो 2022 का उद्घाटन कहाँ पे किया गया, तो ये किया गया है गोवा की पणजी में, और केंद्रीय पर्यटन और जहाज राज्य जहाजरानी राज्य मंत्री और इसके अलावा और भी जो मंत्री हैं वो यहाँ पे उपस्थित रहे। ठीक है, और ये नौवीं विश्व आयुर्वेद कांग्रेस और आरोग्य एक्सपो था। तो ये चीज़ यहाँ से याद रखेंगे, उद्घाटन गोवा में किया गया। अगला है, पेरू की प्रथम महिला राष्ट्रपति के रूप में किसने शपथ ली है? तो देखिए वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा, याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा, डीना बोलुआर्टे। यहाँ पर जो आप इमेज देख रहे हैं ये पेरू की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है। ठीक, नाम याद रखेंगे डीना बोलुआर्टे। दोस्तों जो डीना बोलुआर्टे हैं ये ये जो है पेरू की, पेरू जो कंट्री है इसकी पहली महिला प्रेसिडेंट बन गई है। उन्होंने हाल ही में नए प्रेसिडेंट के रूप में शपथ ली है। पूर्व राष्ट्रपति पेड्रो कैस्टिलो कैस्टिलो को जो है महाभियोग प्रस्ताव के बाद पद से हटा दिया गया था और बोलुआर्टे ने जुलाई 2021 में पेरू की पहली उपराष्ट्रपति भी बनी थी। तो ये देखिए यहाँ से वेरी इंपॉर्टेंट, जो डीना बोलुआर्टे है ये पेरू की पहली महिला उपराष्ट्रपति भी बनी। इसके अलावा पेरू की पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में भी इन्होंने अभी शपथ ली है। ठीक, तो याद रखेंगे। अभी दोस्तों एग्जाम था आपका जो आरआरबी एनटीपीसी का एग्जाम हुआ था टीयर टू वाला, तो उसमें क्वेश्चन पूछा गया था कि जो डब्ल्यूटीओ की पहली महिला महानिदेशक बनी थी तो वो कौन बनी थी। तो इस तरह से जो पेरू है इसकी भी ये पहली महिला प्रेसिडेंट बनी है, तो इसलिए एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो नाम याद रखेंगे आप, डीना बोलुआर्टे। अगला है, ऑक्सफोर्ड डिक्शनरीज ने किस शब्द को साल 2022 के लिए वर्ड ऑफ द ईयर चुना? ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा, गॉब्लिन मोड। दोस्तों गॉब्लिन मोड जो वर्ड है इसको 2022 के लिए वर्ड ऑफ द ईयर चुना गया है। किसके अनुसार? ऑक्सफोर्ड डिक्शनरीज के अनुसार। दोस्तों जो ऑक्सफोर्ड डिक्शनरीज है इसने ये बताया कि एक ऑनलाइन मतदान के मतदान हुआ, उसमें लोगों ने वोट किया और उसके बाद जो है इस वर्ड का फैसला किया गया। शब्दकोश की परिभाषा के अनुसार जो गॉब्लिन मोड है ये एक तरह का व्यवहार है जिसमें व्यक्ति बिना किसी अफसोस के आत्म अनुग्रहशील, आलसी, मैला कुचैला या लालची होता है। दूसरे शब्दों में कहें तो गॉब्लिन मोड का क्या अर्थ है, तो एक तरह से वो सामाजिक मानदंडों या अपेक्षाओं को अस्वीकार करता है, उसको जो है गॉब्लिन मोड कहते हैं। शब्द गॉब्लिन मोड पहली बार 2009 में ट्विटर पर यह देखा गया था। तो यहाँ से आपको याद रखना है कि word of the year 2022 Oxford dictionary के अनुसार किस वर्ड को चुना गया है, तो याद रखेंगे गॉब्लिन मोड को चुना गया है। दोस्तों अब इस वर्ड की अगर हम बात करें कि जो ये वर्ड है इसके लिए जो वोट किया गया ऑनलाइन, तो वो लगभग कितने लोगों ने वोट किया था, तो तीन लाख अट्ठारह हज़ार नौ सौ छप्पन वोट जो है किए गए और उसमें तिरानवे प्रतिशत लोगों ने इसी वर्ड को जो है चुना। तो ये चीज़ याद रखेंगे, तिरानवे प्रतिशत लोगों की यही पसंद थी गॉब्लिन मोड वर्ड की। तो इसी के चलते जो है इसे ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने वर्ड ऑफ द ईयर चुना है 2022 के लिए। ठीक, अब अगर हम बात करें, आपको याद होगा कुछ दिन पहले ही आपको कराया था कि कॉलिंस डिक्शनरी ने भी word of the year 2022 word चुना था, तो उसने कौन सा चुना था, ठीक है ना, तो उसको भी याद रखेंगे। अगर आपसे कहा जाए कॉलिंस डिक्शनरी के अनुसार तो परमाक्रिसिस याद होगा आपको, परमाक्रिसिस। और अगर कहा जाए ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी तो याद रखेंगे गॉब्लिन मोड, ठीक है। तो दोनों यहाँ से याद रखेंगे, कॉलिंस के अनुसार परमाक्रिसिस और ऑक्सफोर्ड के अनुसार गॉब्लिन मोड, दोनों ही 2022 के वर्ड ऑफ द ईयर चुने गए हैं। अगला है, विश्व बैंक पर्यावरण प्रबंधन के लिए किस देश को 250 मिलियन अमेरिकी डॉलर की वित्तीय मदद देगा? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा, बांग्लादेश को। विश्व बैंक ने पर्यावरण प्रबंधन को मजबूत करने और हरित परियोजनाओं में निजी क्षेत्र की भागीदारी को प्रोत्साहन करने के लिए बांग्लादेश की सहायता के लिए 250 मिलियन अमेरिकी डॉलर के वित्त पोषण को अधिकृत किया है। बांग्लादेश पर्यावरण स्थिरता और परिवर्तन परियोजना यदि सफलतापूर्वक कार्यान्वित की जाती है तो ग्रेटर ढाका और उससे आगे के 21 मिलियन से अधिक लोगों को लाभान्वित करते हुए महत्वपूर्ण पर्यावरणीय चुनौतियों का समाधान करने में देश की सहायता करेगी। तो आपको याद रखना है कि हाल ही में विश्व बैंक ने पर्यावरण प्रबंधन को मजबूत करने के लिए किस देश को जो है 250 मिलियन अमेरिकी डॉलर की सहायता की है, तो याद रखेंगे आप बांग्लादेश को, ठीक है। तो यहाँ से याद रखना है आपको बांग्लादेश को। तो दोस्तों ये थे 9 दिसंबर से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जो कि हमने डिस्कस किए। अब हम देखते हैं कल के वीडियो को क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। ये है कल की वीडियो को क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था कि उत्तर प्रदेश के किस जिले में राज्य का पहला ग्लास स्काई वॉक ब्रिज बनाया जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी करेक्ट था, चित्रकूट। और लगभग सभी स्टूडेंट्स ने इसके सही जवाब किए। और मैं आपसे रोज कहता हूँ कि जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो सभी लोग क्वेश्चन का आंसर जरूर क्या करो। यह है आज का क्वेश्चन, भारतीय वेट लिफ्टिंग सुपरस्टार मीराबाई चानू ने वेट लिफ्टिंग, किसने? मीराबाई चानू ने वेट लिफ्टिंग विश्व चैंपियनशिप 2022 में कौन सा मेडल जीता? तो यहाँ पर आपको जो भी ऑप्शन जो है करेक्ट है उसका आपको जवाब देना है कमेंट बॉक्स में, और सभी लोग कोशिश करेंगे कि क्वेश्चन का आंसर जरूर करें। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और अगर अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि सारे वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.